और हम ये भी चाहते हैं कि पूरे भारत में 4000 सीट जीत जाएंगे अरे गलती हो गई सौरी सौरी और देश भर में तो हम चाहते हैं कि 400 से ज़्यादा सीट हम लोग जीत जाएंगे आधर हम तो चाहते हैं कि पूरे बिहार में 40 की 400 सीट जीत जाए और हम ये भी चाहते हैं कि पूरे भारत में 4000 सीट जीत जाए अरे गलती हो गई सौरी सौरी 400 सीट और हम चाहते हैं कि 4000 सीट जीतने के साथ साथ नरेंदर मोदी जी फिर से परधान मत्री बन जाए ये आपको लगता होगा कि पुराना होगा लेकिन ये एकदम नया है ताजा है मुक्वंदर नितीश कुमार की जबान से आज ही निकला है और वो ये कह रहे हैं कि हम तो चाहते हैं कि पूरे भारत में 4000 सीट जीत ली जाएं लेकिन मेरा मारना है कि भारत, पाकिस्तान, बंगलादेश, अफगानिस्तान, अमरीका, कनाड़ा, जापान सब को जोड़ दीजिए फिर भी 4000 सीट तो नहीं हो सकती है लोग ये कह रहे हैं कि दरसल ननेंदर मुदी का मजाक बना रहे हैं चुटकी ले रहे हैं नितीश कुमार और लोग ये भी कह रहे हैं कि लालू परशाद यादव ने एक बार कहा था कि बिहारी में इतनी स्यासी क्वालिटी होती है कि वो उर्ती चिरिया को पकड़ के हल्दी लगा देता है चुना लगा देता है तो शायद मुकमतिर नितीश कुमार उम्र के इस पड़ाओं में इतना तो खयाल जरूर रखते होंगे कि चार सो और चार हजार में कितना बड़ा फरक है दरसल ये तीसरी चौती बार है जब प्रधान मंतरी नडिनर मोदी के जीत को ले करके आश्वत से दिखाए नितीश कुमार ने चार सो की जगा चार हजार कह दिया और आज भी उन्होंने यही कहा उसके बाद जो विपक्षे लोगों ने उन पर हमला करना शुरू कर दिया आरज्यडी ने अपने पेज पर लिखा कि लगता है कि नितीश कुमार जी लोग सभा के चार हजार सीट को वुजूद में लाकर ही दम लेंगे यानि चार सो की जगा पर चार हजार जो कहा जा रहा है यानि जब हार नहीं है तो चार सो सीट हो, चार हजार सीट हो चार लाक सीट हो और क्या पड़ता है इंडिये गडबंधन में किसी को भी कोई फर्क नहीं पड़ता है मुकमत नितीश कुमार ने चिनावी भाशन के दौरान एक बार फिट से कहा जबान फिशली या ये के दिमाग में कुछ और चल रहा है या ये के सियासी तोर पर मजाग बनाने की कोशिश तो नहीं है इसलिए के नरंदर मोदी की मौझूदगी में पहले ही चरण के मतदान से पहले उन्होंने स्टेज से कह दिया था कि अब तो चार हजार से ज़ादा सीटे जो है प्रदान मोझूद नरंदर मोदी को जितवा कर गे दे जी आप लोग और उसके बास जबान फिशली फिर दूसरी बार अगले ही दिन उन्हें ये भी कहा के चार सो नहीं 4,000 सीट जो है बीजे भी जीती जाएगी तो उनके बगल में लोग खड़े थे सीकोर्टी के जो लोग थे वो कहा कि नहीं नहीं हुजूर् चार हजार में जो बला हो सोरी सोरी गल्टी हो गई तो 400 कहना था हम को 4000 देखे फिर दिमागवा काम नहीं कर रहा फिर बुला गिया और आज मुखमद्र नितीश कुमार ने फिर से ये बात कह दी कि 40 की 40 बिहार भी जीतेंगे ही पूरे भारत में 4000 लोगसभागी सीट जीत लेंगे उसी पर आरजेडी ने चुटकी लेते हुए अपने सोचल मीडिया एकाउन पर लिखा कि लगता है कि चचा नितीश कुमार जो है 4000 सीट को पैदा कर देंगे 4000 सीट बनवा ही देंगे पूरे भारत में यानि लोगसभागी 4000 सीट बनवाने की कोशिश में है मुक्मत्री नितीश कुमार जी लेकिन फर्त क्या पड़ता है 400 हो 4000 हो या 40 सीट हो जब हार नहीं है इंडिये को तो कुछ भी बोला जा सकता है और इसी पूरे मामले को लेकर के शोचल मीडिया पर बड़ी जो है फजी है तोरही मुक्मत्री नितीश कुमार की कि आखिरकार एक बार गलती करता है कोई दो बार करेगा तीन चार बार और वो भी एतनी बड़ी गलती एक मुक्मत्री नितीश कुमार से कैसे हो सकती है कि वो बार-बार 40 की जगा और फिर 400 की जगा 4000 कहते जा रहे हैं लोग ये का रहे हैं कि हो सकता है कि मुक्मत्री ईटीश कुमार सियासी चुठकी ले रहे हैं या प्रधार मंडिर नंदमुदी का मजाग तो नहीं बना रहे हैं आखिरकार इस पूरे मामले पर उढ़े ने सफाई तो पहले दी थी लेकिन आज जो उनने कहा कि 4000 सिर जीतवाना है इस पर उनका बयान आना बाकी है